नमस्कार फ्रेंड्स, मैं हूं आपका मित्र, आपका सखा, आपका फ्रेंड Kamal Nandlal और मैं आप सभी दर्शकों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आज का राशिफल सिर्फ चैनल Kamal Nandlal पे, IGTV network पे और फेसबुक पेज पर। इसलिए हमारे चैनल Kamal Nandlal को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, शेयर करें हमारे वीडियोस, अपने जीवन को परफेक्ट बनाएं, सरल, सुगम और सफल बनाएं। तो चलिए राशिफल के बारे में आपको बताएंगे। शुरुआत करेंगे पंचांग से, उसके बाद आपको बताएंगे आज का खास उपाय। राशिफल के बीच में आपको बताएंगे जन्मदिन का विशेष उपाय और राशिफल के आखिर में आपको बताएंगे आज का महा उपाय। मेष से लेकर मीन राशि के राशिफल के साथ साथ आपको बताएंगे राशि अनुसार उपाय भी। चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं आज के पंचांग से। आज शुक्रवार का दिन है और तारीख है 27 मार्च 2020। आज चैत्र महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि है। इसके साथ साथ आज गौरी पूजा है, गणगौर है, मत्स्य जयंती है और इसके साथ साथ विशेष तौर पर आज सर्वार्थ सिद्धि योग और रवि योग भी रहेगा, उसकी जानकारी भी मैं आपको देता हूं। आज मेष राशि रहेगी और सुबह 10:10 तक अश्वनी नक्षत्र रहेगा, उसके बाद में भारणी नक्षत्र रहेगा। आज रवि योग रहेगा सुबह 10:09 से लेकर अगले दिन 6:15 तक। सर्वार्थ सिद्धि योग रहेगा सुबह 6:17 से लेकर 10:09 तक। आज का राहु काल रहेगा सुबह 10:54 से लेकर 12:27 तक और आज का विशेष मुहूर्त जो रहेगा वो रहेगा शाम को 6:24 से लेकर शाम को 7:46 तक शुभ मुहूर्त रहेगा ये। तो चलिए बात करते हैं राशि नंबर 1 मेष यानी कि एरीज की। दिन आपका कॉन्फिडेंस से भरा रहेगा, धर्म के प्रति आपकी रुचि बढ़ेगी, आपके मन को शांत रखकर विवाद जो हैं आप हल करने की कोशिश करेंगे। बिजनेस के क्षेत्र में आपको लाभ मिल सकता है। आज विशेष तौर पर जीवन साथी के साथ आपके संबंध मधुर बनेंगे। इस राशि के जो लवमेट्स हैं वो अपने मन की बात कह सकते हैं, आपको जरूर जीत मिलेगी। एक छोटा सा उपाय करें, शिवलिंग पर गंगा जल चढ़ाएं, आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। बात करते हैं राशि नंबर 2 वृष यानी कि टॉरस की। दिन आपका खुशियों से भरा रह सकता है। आपको किसी रिश्तेदार से कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है जिससे परिवार का माहौल जो है आपका अच्छा रह सकता है। आपको नए स्रोतों से धन की प्राप्ति हो सकती है। इस राशि के जो स्टूडेंट्स हैं आज पूरी तरह से उनका पढ़ाई में मन लगेगा। आपका कोई दोस्त किसी पार्टी के लिए आज आपको इनवाइट भी कर सकता है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, वो ये करें कि आज जरूरतमंद को भोजन कराएं, इससे आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा।
चलिए आगे बढ़ते हैं राशि नंबर 3 मिथुन यानी कि जेमिनाई का। जेमिनाई यानी कि मिथुन, दिन आपके लिए अच्छा रहने जा रहा है। आप अपने कामों में किसी फ्रेंड का सपोर्ट ले सकते हैं। ऑफिस के काम आपके सामने कई चुनौती ला सकते हैं। बस थोड़ा सा धीरज से काम लें, ज़रूर आपको सफलता मिलेगी। इस राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनका झुकाव आज किसी नई चीज़ की जानकारी जुटाने में रहेगा। जीवन साथी का सहयोग आपके कामों में कारगर साबित होगा। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, देवी दुर्गा को लाल चुनरी चढ़ाएं, मुसीबतों से बचे रहेंगे। बात करते हैं चौथी राशि कर्क यानी कि कैंसर की। कर्क राशि वालों, दिन आपके लिए सामान्य रहेगा। ज़्यादा से ज़्यादा समय आज आप फैमिली मेंबर्स के साथ बिताने की कोशिश करेंगे। दोस्तों के साथ आज कहीं बाहर आउटिंग पर जा सकते हैं, ऐसा प्लान बना सकते हैं। इस राशि के जो स्टूडेंट्स हैं उनके मन में पढ़ाई जो है वो थोड़ा सा दूर हो जाएगी। आज उनका ध्यान जो है वो थोड़ा भटक सकता है। जीवन साथी की हेल्थ को लेकर कुछ आप उतार चढ़ाव देख सकते हैं। आज ऑफिस में काम का प्रेशर आप पे कुछ ज़्यादा रह सकता है। एक छोटा सा उपाय ज़रूर करें, वो ये है कि गाय को गुड़ खिलाएं, आपकी हर परेशानी दूर हो सकती है। तो चलिए बात करेंगे राशि नंबर 5 सिंह यानी कि लियो की। सिंह राशि वालों, दिन आज आपका व्यस्तता से भरा रह सकता है। किसी आज फंक्शन में आपके जाने के योग बन सकते हैं। आज विपरीत परिस्थितियों के कारण परेशानियां कुछ बढ़ सकती हैं। आप गैर जरूरी कामों की ओर पहले आकर्षित हो सकते हैं। आपको इस सबसे बचकर रहने की जरूरत है। कोई पुरानी बात आपके दिमाग में बैठ सकती है। इस राशि के जो बिजनेसमैन हैं उनके लिए आज का दिन बढ़िया रह सकता है। कहीं फंसा हुआ पैसा आज आपको वापस भी मिल सकता है। आज विशेष काम करें, वो ये एक छोटा सा उपाय, चिड़ियाओं को रोटी का चूरमा बनाकर डालें, आपकी सभी समस्याओं का हल होगा। बात करते हैं छठी राशि कन्या यानी कि वर्गो की। आज आपका दिन फेवरेबल रह सकता है। आर्थिक स्थिति मजबूत रह सकती है। किसी काम में फैमिली मेंबर्स का आपको सपोर्ट मिल सकता है। नौकरी या कारोबार में कुछ नया करने की आज आप कोशिश कर सकते हैं। ऑफिस में सीनियर्स आपसे खुश रहेंगे। प्रमोशन के चांसेस भी बन रहे हैं। दोस्तों और घर वालों के साथ में संबंध भी आपके बेहतर बनेंगे। एक छोटा सा जरूर उपाय करें, वो ये कि मंदिर में फूल चढ़ाएं। जीवन साथी के साथ में आपके जो रिश्ते हैं वो बेहतर बन जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं राशि नंबर 7 तुला यानी कि लिब्रा की। दिन आपका ठीक ठाक रहने जा रहा है। परिवार के साथ किसी सदस्य से आपकी अनबन हो सकती है। पैसा आज आपका कहीं फंस सकता है, इसकी टेंशन रह सकती है आपको थोड़ी सी। इस राशि के जो लोग आज थोड़ी ज़्यादा मेहनत करेंगे आज उनको सफलता निश्चित मिलेगी। आज इसके अलावा आप फालतू खर्चा भी करेंगे, तो इस बार थोड़ा ध्यान रखें कि फालतू खर्चों पर थोड़ा सा आपको लगाम लगानी है। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, हनुमान जी को बेसन के लड्डू चढ़ाएं, आपके रुके हुए काम पूरे होंगे। बात करते हैं आठवीं राशि वृश्चिक यानी कि स्कॉर्पियो की। वृश्चिक राशि वालों, आज किस्मत आप पर मेहरबान रह सकती है। आर्थिक फायदा होने के योग बन रहे हैं। कहीं से अचानक धन लाभ आपको हो सकता है। अगर आप कई तरह की जिम्मेदारियां आप पर आ रही हैं जिन्हें आप अपने सहयोग से निपटाने की कोशिश भी करेंगे।
आज आपको अपने परिवार से पूरी मदद भी मिल सकती है। पारिवारिक मामलों में लिए गए जो फैसले हैं आज उसमें आपको तारीफ हासिल होगी। आज एक छोटा सा उपाय जरूर करें, ब्राह्मणों को मीठा दान करें। जीवन में आज आप बहुत आगे बढ़ सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं राशि नंबर 9 धनु यानी कि सजिटेरियस की। दिन आपके लिए बेहतरीन रहने जा रहा है धनु राशि वालों। परिस्थितियां आपके फेवर में रहेंगी। अपनी एक अलग इमेज बनाने में आप सक्सेसफुल रह सकते हैं। किसी खास काम को लेकर आपका कॉन्फिडेंस आज बहुत बढ़ जाएगा। रोमांस के लिए दिन अच्छा है। जीवन में आगे बढ़ने के आपको आज नए अवसर भी मिलेंगे। पार्टनर के साथ संबंधों में मजबूती भी आएगी और लवमेट के साथ आज कहीं आउटिंग पर भी जाने का प्लान बना सकते हैं। एक छोटा सा उपाय जरूर करें, सूर्य देव को जल अर्पित करें, आपकी हर काम में आपको सफलता मिलेगी। बात करेंगे 10वीं राशि मकर यानी कि कैप्रिकॉर्न की। मकर राशि वालों, आज आपका दिन मिला जुला रह सकता है। आपके कुछ सोचे हुए काम आज अधूरे रह सकते हैं। नई परेशानियों के कारण दिनचर्या में थोड़ा सा बदलाव आपको लाना पड़ सकता है। जरूरत से ज्यादा जिम्मेदारियां खुद पर लादने से आपको बचना होगा। आज नए कपड़ों पर आपका खर्चा हो सकता है। गुस्से में कोई गलत फैसला लेने से आपको बचना होगा। थोड़ा सा शांत रहें, एक छोटा सा उपाय जरूर करें, माता सरस्वती की आरती करें, आपकी परेशानियां दूर होंगी। चलिए अब बात करेंगे 11वीं राशि कुंभ यानी कि एक्वेरियस की। कुंभ राशि वालों, दिन आपके लिए फायदेमंद रह सकता है। रुके हुए काम आज फ्रेंड्स की सपोर्ट से पूरे हो सकते हैं। आज पेरेंट्स के साथ किसी धार्मिक स्थल पर जा सकते हैं, वहां किसी अपने से आपकी मुलाकात भी हो सकती है। ऑफिस में बेहतरीन प्रदर्शन के लिए आपकी तारीफ भी हो सकती है। आप दूसरों की समस्याओं को आसानी से समझ पाने में सफल रहेंगे। आज आपके फादर से कोई आपको गिफ्ट भी मिल सकता है। घर के मंदिर में अपने इष्ट देव को प्रणाम करें, आपका दिन बेहतर रहेगा। 12वीं राशि मीन यानी पाइसेस की बात करते हैं। आज आपका दिन बहुत बढ़िया जा रहा है। आप रिलैक्स महसूस करेंगे। आपको किसी मामले में बड़ा आज डिसीजन लेना पड़ सकता है। अपने दोस्तों के साथ बाहर जाकर खुशी के पल भी आप बिता सकते हैं। इस राशि के जो बिजनेसमैन हैं आज उनको बड़ा फायदा हो सकता है। अपनी ऊर्जा को सही दिशा में लगाने की कोशिश करेंगे तो अच्छा रहेगा। एक विशेष काम करें, धरती मां को छूकर प्रणाम करें, जीवन में दोस्तों का साथ बना रहेगा। तो फ्रेंड्स आज के लिए बस इतना ही। कल आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक देखते रहें चैनल Kamal Nandlal. और जाने से पहले आपको जरूर ये कहना चाहूंगा कि हमारे वीडियोस लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें यूट्यूब, फेसबुक पेज और इंस्टाग्राम टीवी पर। और अपने मित्र, अपने सखा, अपने फ्रेंड Kamal Nandlal को इस उम्मीद के साथ इजाजत दीजिएगा कि आपका आने वाला कल आज से कुछ बेहतर हो। तब तक के लिए नमस्कार।